Shishu, Mahasweta Devi. उस जगह का नाम है लोहरी और वो जगह रांची, सरगुजा और पलामू, इन तीन जिलों की सीमा रेखाओं के मिलन बिंदु पर बसी है। सरकारी कागजों के मुताबिक वो रांची में ही है, लेकिन सारी जगह एक खास तरह का झुलसा हुआ मैदान है। मानो यहाँ भूगर्भ में भयंकर गर्मी हो। इसलिए पेड़ बौने बौने, नदी का कलेजा शमशान और गाँव तक धूल से पटे पड़े हैं। जमीन का रंग अजीब सा हल्का है। लाल जमीन वाला देश भी ऐसा गाढ़ा और बादामी लाल सा नहीं दिखाई देता। सूखने से पहले इस तरह खून का रंग फीका लाल पड़ जाता है। यहाँ आने से पहले रिलीफ अफसर को ब्रीफ कर दिया गया था, समझा दिया गया था। ये अफसर बहुत ही भला और दयावान था। बहुत कुछ जांच कर उसे निर्वाचित किया गया था। उसको बता दिया गया था कि ये जगह बहुत ही खचड़ी है। वहां के रहने वालों का, आदिवासियों का कोई ऑनेस्ट वे ऑफ लिविंग यानी जीवन यापन का कोई ईमानदार ढंग नहीं था। क्यों? अरे खेती नहीं करते। क्यों? जमीन तो है। रिलीफ अफसर और बीडीओ बंगले में बैठे बातें कर रहे थे। बाहर अभी भी ठंडा नहीं हुआ था। रात में चौकीदार बंगले के अहाते में निवाड़ का पलंग डाल देगा। इतनी गर्मी में यहाँ कोई कमरों में नहीं सोता। रिलीफ अफसर कुल तीन महीने के लिए इस काम के लिए नियुक्त हुए थे। खाद विभाग ने उन्हें उधार दिया था। जिंदगी में उन्होंने ऐसी धूप से तपती और निकम्मी जमीन नहीं देखी थी। उनके पास जो लोग मदद लेने आते, उन लोगों के लगभग नंगे, सूखे, कीड़ों और तिल्ली से फूटे पेट देखकर उन्हें बहुत गंदा लगता। उनकी धारणा थी कि आदिवासी मर्द बांसुरी बजाते हैं और आदिवासी स्त्रियां फूल पहनकर नाचती हैं। गाना गाते गाते वो एक पहाड़ से दूसरे पहाड़ों को जाती हैं। जीप नीचे खड़ी कर टीले के ऊपर चढ़ते हुए समझा था कि तेजी से पहाड़ पर चढ़ना संभव नहीं है। कलेजा हांफने लगता है। आदिवासी जीवन में वो गाने की भूमिका बहुत ही महत्वपूर्ण समझते थे। अब उनके गीत सुनते हैं तो वो एकदम एक रस और बूढ़ी डाइन के अकेलेपन की रुलाई की तरह लगे। उनकी जानकारी बड़ी निराशाजनक थी। रिलीफ अफसर ने फिल्मों को, विशेष रूप से हिंदी फिल्मों को देखकर आदिवासियों के जीवन के संबंध में कुछ धारणाएं बनाई थीं। अगर यही उनका गाना है तो मरने पर कैसे रोया जाता है? ये गाना ही तो रोने की तरह है। राम राम, वो लोग गाते ही क्यों हैं? अरे जंगली लोग हैं, सब कुछ भूत प्रेत का खेल समझते हैं, गीत गाकर भूत भगाते हैं। भूत शब्द ही अशुभ है। वीडियो देखते रहे और हंसते रहे। बोले, डर गए? नहीं नहीं, ये सूखा और अकाल भी उनके लिए भूत प्रेत का अभिशाप है। ओ, बहुत खराब जगह है। अच्छी जगह हिंदू लोग रहते हैं, महावीर जी की ध्वजा फहराती है। यहाँ तो कुछ नहीं है, न जाने कब मेरी बदली होगी।
कल मैं तो जा रहा हूं। लोहरी बड़ी खचड़ी जगह है। सालों को जमीन देने पर भी महाजन को बेच देते हैं और आंखें निकाल कर कहते हैं कि पानी कहाँ है, बीज कहाँ है, हल कहाँ है, बैल कहाँ है, खेती कैसे करें। सब कुछ देने पर भी महाजन को बेच देंगे। कहेंगे कि फसल पकने तक क्या खाएंगे, उधार लिया था, जमीन बेचकर पाट दिया। वहां क्या रहना पड़ेगा? हाँ, कैंप करेंगे, रहना ही पड़ेगा। कैंप चालू करके चले आएंगे। मैं आदमी भेज दूंगा, फिक्र न करें और डरिए मत। कैसा डर? चोर का। चोर का? हाँ, जितनी बार रिलीफ जाती है, बिल्कुल छोटे छोटे लड़के लड़कियां आकर एक दो बोरे चावल चोरी करके ले जाएंगे। चावल, माइलो, गुड़, जो भी मिले। छोटे छोटे लड़के लड़कियां? हाँ, उन्हें कोई पकड़ भी नहीं सकता। किसी किसी ने देखा है, और एक बार तो मैंने खुद देखा था, साथ में बंदूक भी थी। आप बंदूक रखते हैं? लाइसेंस। बंदूक। लोहरी बहुत खचड़ी जगह है। दस बरस पहले, ना ना बारह साल हुए होंगे, खूब बलोया हुआ, आग लगी थी। अच्छा। बीडीओ बोले, मैं तब नौकरी में नहीं था। लोहरी की कहानी जानते हैं? न, नहीं तो। रिलीफ अफसर कुछ नहीं जानते, जानना भी नहीं चाहते। नौकरी की खातिर रांची शहर की रोशनी और चमक दमक छोड़कर यहां आए हैं। लोहरी में लोहे वाले आदमी रहते थे, आगरिया, आगरिया लोग। कहानी यह है कि वो असुर वंश के हैं। उनका काम ही था कि जमीन से लोहा निकालकर लोहार खाने में लोहे का सामान बनाना। वो आग खाते थे, आग की नदी में नहाते थे और उनका शहर था लोहरी और उनके राजा का नाम था लोगुंडी। धरती के नीचे जो असुर रहते हैं वे केवल आगरिया लोगों को पाताल में उतरकर लोहा उठाने देते थे, केवल आगरियों को। अच्छा, उसके बाद? उसके बाद ये कि उनके राजा का नाम है लोगुंडी। लोगुंडी राजे बारह भाई थे, बारह भाइयों की एक बहू। एक बहू? द्रौपदी से भी बढ़कर? हाँ, लोगुंडी राजा को घमंड हो गया। सूरज देवता से भी उनका तेज बेसी है। सूरज देवता चले आए लोहरी। सूरज की आंख से लोगुंडी राजा, उनके ग्यारह भाई, लोहरी नगर सब जल गए। बहू दूसरे गांव में थी, सो बच गई। सूरज के तेज से जलते जलते बहू भागी एक गोंड के घर। उसकी मट्ठे की हांडी में उतरकर उसकी आंख ठंडी हुई। वहां छिंदी गाछ के नीचे उसके एक बेटा हुआ। उसका नाम हुआ ज्वालामुखी। ज्वालामुखी? बाप रे! हाँ, ज्वालामुखी जवान होने पर सूरज के साथ लड़ाई करने गया। उस लोहरी में दोनों की लड़ाई हुई और उसी तेजी से वहां की जमीन जल गई। लड़ाई के बाद ज्वालामुखी ने सूरज को शाप दिया, चांद जब पूनम में रहेगा तभी तभी तुम्हारा यानी मर्द और औरत का मिलन होगा। सूरज देवता बोले, तुम आगरिया लोग लोहे का काम कर जितनी दौलत पाओगे सब धूल बनकर उड़ जाएगा। उसी से आगरिया गरीब है।
ये तो जंगली कहानी है। हाँ, सो तो है ही। आगरिया लोग अब उसी तरह के हो गए हैं। जात का रोजगार लोहे का काम तो उनका छूट गया, किंतु उन्हें खेती बाड़ी के काम में लगाना मुश्किल है। वो कहते हैं कि वो अशुच हो गए हैं, यानी अशुद्ध। लोहा सुर उनको लोहा नहीं देता, कोयला सुर उन्हें कोयला नहीं देता और अगैया सुर आग नहीं देता। कभी उनके दिन भी फिरेंगे। और ये बलोया क्या है, वो बताइए। बारह चौदह साल पहले भारत सरकार ने आदमी भेजा लोहरी में आयरन ओर की तलाश करने। कुमा गांव के लोग थे खचड़ा आगरिया। उन्होंने कहा कि उस टीले पर हमारे तीन असुर देवताओं का वास है, वहां तलाश मत चलाना। दो पंजाबी अफसर मद्रासी जियोलॉजिस्ट थे, वे क्या जंगली असुर देवता की बात मानते, ब्लास्ट किया, टीला उड़ा दिया। अच्छा, उसके बाद? उसके बाद क्या, कुमा गांव से आगरियों ने आकर सबको काट डाला और उसके बाद जंगल में घुस गए। जंगल में घुस गए? हाँ, वो जो घुस गए ये समझिए मिस्टर सिंह कि वो तो घुस गए, बस एकदम खो गए। फिर उन्हें किसी ने कभी नहीं देखा। सौ डेढ़ सौ आदमी। सौ डेढ़ सौ आदमी? क्या कह रहे हैं? हाँ, यही तो ताज्जुब की बात है। अच्छा, बस लापता? हाँ जी, लापता, गायब। गवर्नमेंट ने पता नहीं लगाया? ब्राह्मण की विधवा जैसे चावलों में से कीड़े चुनती है, उस तरह जंगल छान डाला, तब भी नहीं मिले ना। उसके बाद? उसके बाद क्या, गवर्नमेंट ने बहुत तलाश किया। कुमा गांव के अलावा किसी गांव के लोग गायब नहीं हुए। इसी से मालूम हुआ कि कोई और अपराधी नहीं है। एक महीना तलाश चली, उसके बाद कुमा गांव जलाकर खत्म कर दिया गया। गांव की जमीन में नमक मिलाकर पुलिस चली गई और तब सारे आगरिया गांवों में पुलिस ने बड़ा जुल्म किया। फिर उनका पता नहीं मिला ना। कहाँ गए? जंगल में। जंगल में कितने टीले, कितनी खो हैं, कहाँ गए कौन जाने। सारे के सारे लोहरी? हाँ। आप बंदूक क्यों लिए जा रहे हैं? डर लगता है, इतने लोग हैं, कहाँ छिपे हैं, अगर आ जाएं तो। इसलिए ना। तब भाई जब रिलीफ पहुंचती है तो चोरी होती है। पहले चार बोरे पांच बोरे चोरी होते थे, कुछ एक बरसों में दो तीन बोरा चोरी हो जाते हैं। जगह भी बहुत खराब है, पता नहीं धरती में क्या है, कुछ होता ही नहीं। हमारे भतीजे ने भी एक बार आकर खेती करने की चेष्टा की थी, कुछ नहीं हुआ, न धान न जुआर न मडुआ न भुट्टा। हल चलाने पर नीचे मानो लोहा हो, जैसे एक शाप लगा जमीन को, देखते ही पता चलता है।
अच्छा, अभी भी चोरी होती है? हाँ, सभी कहते छोटे छोटे लड़के लड़कियां झुटपुटे में आकर चोरी करते हैं। मैंने सोच लिया, रिलीफ का माल तो रिलीफ बांटने वाले लोग चोरी करते रहते हैं। चोरी करते हैं और किसी को बेच देते हैं। गवर्नमेंट को कुछ पता नहीं। जाड़ा गर्मी में रिलीफ भेजेंगे, कंबल, कपड़ा, लत्ता। जाली लोग क्या करेगा? धारी वाली कंबल और अच्छा कपड़ा और चीनी देकर सब तो सब बेच देगा। महाजन बनिया टॉर्च बत्ती, दिया सलाई या आईना देकर सब खरीद लेगा। वो जानता है, इसलिए रिलीफ बांटने वाला आदमी सब बेच देता है। इसमें मैं कोई दोष नहीं समझता। लेकिन ये तो ठीक नहीं। ऐसा बेठीक काम तो होता ही है। देखिए ना, उस बांग्लादेश के युद्ध के टाइम में गवर्नमेंट ने कलकत्ता से जितनी रिलीफ भेजी, तमाम दुनिया से कपड़े, लत्ते, कंबल, मसहरी, बर्तन, स्टोव, जूता, सब हमने रांची बाजार में खरीदे, है ना? हाँ, वो भी है। उसे छोड़ो, मैंने सोचा कि खुद रिलीफ चोरी करें और गप उड़ाते हैं कि बच्चा लोग चोरी करता। सो उस बार मैं खुद गया, साथ में बीस हजार रुपयों का माल था, सिपाही भी मांग लिया। कैंप होगा लोहरी में, सब आएंगे लेंगे। किंतु रात भी बहुत काली थी, माथा के बालों सी, गरम भी खूब था। मैं बाहर लेटा था, अचानक कैसी आवाज, उठकर देखता हूं कि बोरा लिए छोटे छोटे आदमी, बच्चे ही होंगे, भाग रहे हैं। अच्छा, आपने क्या किया? आसमान में बंदूक छोड़ी, और क्या करता, बच्चों को मारता। किंतु सब लोग भाग गए, नंगे थे बच्चे, गोली मारता। हाँ, वो तो है। और सोचा कि रिलीफ का माल तो तमाम चोरी होता है, तमाम लोग मुनाफा करते हैं, बच्चों ही ने ले लिया, ठीक बात। लेकिन क्या? बीडीओ भौं सिकोड़कर कुछ देर अंधेरे की ओर देखते रहे। अंधेरा बहुत गर्म और पिघला देने वाला था। संसार के सब कोने कतरों को मानो अंधेरे ने भर दिया हो। जमीन से उठती धूल और भाप से हवा धुंधली थी। इसी से आकाश के तारे वैसे चमकते न थे। चांद बड़ी रात को उठेगा। बीडीओ बोले, किसी से बताया नहीं, किंतु आप भले आदमी हैं, राज के मंत्री आपके मौसा लगते हैं। आपको आज जो बात बताऊंगा आज तक किसी को नहीं बताई, किंतु आपको बताऊंगा, उस विपद की आसानी भी दे दूंगा। बात? कैसी बात? पता है मिस्टर सिंह, वो जगह बदनाम है, असुर बोंडा भूत है, सब कहते हैं। मैंने देखा था, जो बच्चे बोरा लेकर भाग रहे थे वो आदमी के बच्चों जैसे नहीं थे। क्या कहा? हाँ, हाथ पांव सब दूसरी तरह कैसे थे। वो कैसे? वो मैं न बता सकूंगा। कैसे लंबे काले बाल और कैसे हंसते चले गए।
मुझे डर लग रहा है। आपको कोई डर नहीं? ये बात बताना थी, इसलिए आज लौटकर टहाड़ नहीं गया, रुक गया। आपके मौसा राज्य मंत्री हैं, आपकी जान की ज़िम्मेदारी मुझ पर है। मैं ये महावीर जी का प्रसाद लाया हूँ, पॉकेट में रख लीजिए। ये जिसके पास रहेगा उसे कोई डर नहीं। बंदूक नहीं है? उससे क्या? साथ में आदमी रहेगा। बंदूक सिपाही या पुलिस? देखिए, अब तो मांगने का कोई उपाय नहीं। ठीक है, आप तो कल जा रहे हैं, इसके बाद जो जाएँगे उनके साथ पुलिस भेजने की कोशिश करूँगा। चलिए खा लें, पहले नहा लीजिए। कुएँ के ठंडे जल में स्नान हुआ। मौसा राज्य मंत्री हैं, उसका परिणाम ये हुआ कि मेज पर बढ़िया चावल का भात था। भात में मटर डाली गई थी, मांस, गुलाब जामुन और अचार भी। रात में बाहर खाट पड़ी, ज़मीन पर पानी छिड़का गया था, उससे मामूली ठंडक भी थी, लेकिन नींद कहाँ? सूर्य और एक बालक का युद्ध, एक टीला, अंधकार में बलोया चमकने लगता। कई मृत शरीर थे, विधवा, ब्राह्मण की विधवा, जिस तरह चावल में से कीड़े चुनती है, उसी तरह पुलिस जंगल छानती है। रिलीफ, अंधकार में अलौकिक बच्चे चावल चोरी कर रहे हैं। एक के बाद एक तस्वीर बदलती जाती है। चेहरे पर गर्मी लगी तो रिलीफ अफसर ने समझा कि बहुत सोए, तान कर सोए, अब चेहरे पर सूरज की गर्मी लग रही है। सवेरे रिलीफ अफसर रवाना हुए, बीडीओ टहाड़ लौट गए। रिलीफ का सामान ट्रक में चला, साथ में तंबू भी था। कुछ दूर बाद ही रास्ता कच्चा था, गर्मियाँ थीं, इसलिए उस रास्ते जाया जाता था। बरसात में वो राह अगम्य थी। मिशन हाउस में मिशनरियों ने रिलीफ सेंटर खोला था। झुंड के झुंड आदमी थे, काले, सूखे और चुपचाप। जीप के ड्राइवर ने थूकते हुए कहा, सबके सब जानवर हैं। अकाल होने पर बाल बच्चों को मिशन के दरवाजे पर छोड़कर चले जाते हैं। कहते हैं कि वो लोग फेंक नहीं देंगे, कुछ न कुछ देकर जान बचाएँगे, हमारे साथ रहने पर ये मर जाएँगे। ये लोग इंसान नहीं हैं। मिशन के साहब लोग इन्हें क्रिस्तान बनाते हैं। धर्म नाश कर दिया, पर यह भी खचड़ा ही है। क्रिस्तान भी बनते हैं और अपने देवी देवता भी पूछते हैं। मिशनरी लोगों को ये नहीं पता, सब पता है, फिर भी उनको दवाई देते हैं, देखभाल करते हैं। वो गोरी गोरी मेमे जानवरों के बच्चों को गोदी में बिठाएँगी, मुँह से मुँह लगाकर प्यार करेंगी, राम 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 राम। वो गाना सुनिए ना, कोई अच्छा आदमी ऐसा टाइम में ऐसा गाना गाएगा? गाने के नाम पर लंबा सा प्रेत विलाप इस समय सारे टीलों और जंगलों से गुजरती हुई जीप को ढकेल रहा था। क्यों गा रहे हैं? ऐसे ही हैं, जो चल सकेंगे वो फिर रिलीफ लेने आएँगे, जो चल न सकेंगे और बहुत बुढ़े हैं वो जमा होकर उसी तरह गाना गाएँगे, गाएँगे गाएँगे और गाते गाते मर जाएँगे। एक गाँव में गाना होगा तो दूसरे गाँव में मरने के वक्त बूढ़ियाँ जवानों को रिलीफ लाने भेज देंगी और खुद बैठकर गाना गाएँगी।
रिलीफ अफसर का दिल बैठता जा रहा है। रांची में रोशनी की चमक, टैक्सी, मोटर, वहाँ जिंदगियाँ चल रही हैं। वो किस दिशा में जा रहे हैं? जहाँ अति प्राकृत शिशु बंदूक की आवाज़ के जवाब में प्रेत हँसी हंसकर रिलीफ लेकर भाग जाते हैं। जिस देश जाने पर केवल मटमैले पहाड़ और जंगल ही दिखाई पड़ते हैं, लेकिन उनमें बैठकर बुढ़िया औरतें मौत पास देखकर जीने का प्रयत्न नहीं करती, प्रेतों के विलाप में गीत गाती हैं। अजी साहब बहुत सी मर जाती हैं। तमाम, देखिए ना कितने चील गिद्ध उड़ रहे हैं। ज़िंदा रहने पर भी गिद्ध बहुतों को खा जाते हैं, ये ताज्जुब देखो। लोहरी कितनी दूर है। बस अब घुस रहे हैं, देखिए ना गाछ माठी पहाड़ सब कैसे हैं, मानो तांबे के बने हो, कैसे लाल लाल हैं। यही है लोहरी, यहाँ की माटी विष है विष। दूर पर कई पहाड़ दिखाई दिए। ड्राइवर बोला, वहाँ उस जगह, वहाँ आपका कैंप पड़ेगा। कुछ देर बाद ड्राइवर फिर बोला, एक बात है हुजूर, बुरा मत मानिएगा, लोहरी में क्या है क्या नहीं पता नहीं, परंतु मन में बड़ा डर भर जाता है। रात में हम थोड़ी दारू वारू पिएंगे कैंप के पास ही, नहीं तो डर लगेगा। बहादुर तो पागल हो गया था। बहादुर? कौन बहादुर? ड्राइवर? क्यों, उसकी बात अफसर ने आपको नहीं बताई? नहीं तो। ये ठीक नहीं किया। क्या हुआ था बहादुर को? वो तो अभी तक किसी को नहीं मालूम। उसके साथ जो लोग थे वो कहते हैं कि उस रात सब सो रहे थे और बहादुर अचानक चोर चोर कहकर जिनका पीछा करने भागा, वो सब तो जंगल में अंधेरे में खो गए। जो उसे खोजने गया वो अंधेरे में किसी की हँसी सुनकर डर के मारे चला आया। दूसरे दिन सवेरे देखा कि बहादुर बेहोश पड़ा है। होश तो आया लेकिन चेतन नहीं हुआ। उसके बाद? उसके बाद क्या, बौरा गया। अभी तक बौराया ही है, रांची में है। लीजिए, हम लोहरी पहुँच गए। कैंप लगाने की जगह साफ की हुई थी। एक छोटी सी झोंपड़ी से तहसीलदार बाहर निकल आए। बोले, चाय वाय पी लीजिए हुजूर, पानी मौजूद है, नहा भी सकते हैं। पानी आधे मील से लाना पड़ता है। ड्राइवर बोला, वही कुंडी? जी वही। रिलीफ ऑफिसर की सवालिया निगाह के जवाब में तहसीलदार बोला, कुमा ग्राम के बलोया के बाद टीला ब्लास्ट किया गया। उस ब्लास्ट में टीला तो उड़ गया, एक गहरा गड्ढा बन गया। उसी में पानी जमा होता है बरसात में और साल भर पानी रहता है। उसी का पानी है। चाय पीने के बाद तहसीलदार ने तंबू तनवा दिया। रिलीफ के सामान के बोरे गिनकर सजा दिए। बोला, कुछ मत सोचिए, हर बरस में यही काम करता हूँ। गांव वार नाम की सूची भी मौजूद है। दस से चार तक रिलीफ बांटिएगा, उसके बाद खेल खत्म। कितने लोग आएँगे? हजार दो हजार, कुछ ठीक नहीं है।
मेडिकल यूनिट आ रही है। यहाँ? हाँ, तंबू चाहिए, तंबू लगवाइए। अच्छा हुजूर, मेडिकल यूनिट तो कभी आई नहीं, इसके पहले तो कभी जनता सरकार भी नहीं आई और रिलीफ देने स्पेशल अफसर भी नहीं आया। तहसीलदार ने मन ही मन कहा, सुअर का बच्चा, और मुंह से बोला, जी साहब, जो कहिएगा वही होगा। सरडोहा मिशन से जो लोग आए हैं वो भी काम करेंगे। वो लोग भी? हाँ, उनकी नर्सें और डॉक्टर हैं। जी बहुत अच्छा। कैंप में पानी लाने के लिए, कैंप में सफाई रखने के लिए, खिचड़ी जिसमें चढ़ाई जाएगी उसका हंडा साफ करने के लिए आदमी भी चाहिए। गांव के दस लड़के चुन लीजिए, नाम लिख लीजिए, वो सब काम करेंगे, खाना मिलेगा और रोजाना एक रुपया मजदूरी भी। वो तो बस खाना मिलने से ही काम कर लेते हैं। आप बात करने आए हैं या सुनने? कैंप मैं चलाऊंगा, आप रोज आएंगे? जी कितने दिनों तक कैंप खुला रहेगा? अभी एक महीना, मैं ये कैंप देखूंगा। बीस बीस मील के अंतर पर कैंप पड़ रहे हैं। एक बात और है, स्टोर जहां रहेगा मैं उसी तंबू में रहूंगा, मेरी जिम्मेदारी है। जी ये बात बहुत ठीक है, मैं तो सौ रुपया देने पर भी स्टोर के तंबू में न रहता। क्यों? जी चोरी होती है और जो चोरी करते हैं वो आदमी नहीं है। ठीक है ठीक है, वो सब बात छोड़िए। कॉलेज के लड़के भी वॉलंटियर बनकर आ रहे हैं, कह दीजिए गांव गांव में बूढ़े बुढ़ियों को गान उठाने की दरकार नहीं है, गांव में भी रिलीफ जाएगी, लड़के ले जाएंगे। तहसीलदार को ताज्जुब हो रहा था। वो हर साल रिलीफ में से चोरी करता और काम चलाता था। वो बहुत बदकार था, लेकिन बड़े काम का था। गांव के दस आगरिया युवकों को अपने कैंप की देखभाल और सफाई के काम में लगाया। चौकीदार ने दो को लेकर पेड़ के नीचे रिलीफ का माल लगा दिया। आज सूखा माल बांटा गया, कल से खिचड़ी और बच्चों के लिए दूध बांटा जाएगा। रिलीफ अफसर से बोला, स्टोर में तंबू में ये लड़के पहरा देंगे, हम में से कोई तो यहां रहेगा नहीं, आप अकेले रहेंगे। रिलीफ अफसर आश्वस्त हुए। बहुत जल्दी जल्दी बड़े ढंग से कैंप चालू हो गया। दूसरे दिन से पकी खिचड़ी दी गई। मेडिकल यूनिट ने कॉलरा और टाइफाइड के इंजेक्शन लगाए। उस जगह चहल पहल हो गई। दूर दूर से अब आदमी आते रहते। रात को भी दूर दिगंत पर चलती हुई रोशनी दिखाई पड़ती। मशाल जलाकर लोग आते रहते और दिन में भीषण गर्मी की तपन रहती, इसलिए रात में राह चलने में सुविधा होती। कुछ दिनों में तहसीलदार भी बोला, ना हुजूर, रिलीफ का काम कर आपने जानवरों के दिल में भी एक विश्वास ला दिया। पहले बुढ़े समझते थे कि मर जाएंगे, सो गान उठाते थे, अब तो गाना भी बंद, एक काम नहीं हो सकता है। वो क्या? जी गांव में रिलीफ मत दीजिए, इस बार तो उन्हें ठीक से रिलीफ मिल रही है, वे ही बुढ़ा बुढ़ी को क्यों नहीं उठाकर ले आते? नाना, लोग भूख से ममताहीन हो जाते हैं। जिनको नहीं लाएँगे वो तो मर जाएँगे। उठाकर कैसे लाएँगे? आते आते सड़क पर गिरकर मर जाएँगे। ताकत भी तो नहीं है। रिलीफ अफसर इस ऋण देने के काम में बुरी तरह लग गए। उस जगह की जली धरती की तरह का स्वरूप नाटे और धूल से भरे और बिना पत्तों के पेड़ों के घने जंगल थे। लाल और भयानक पहाड़ों में भयावहता खो जाती थी। निरन्न, भूखे आदमियों को टॉप प्रायोरिटी मिलती। डॉक्टर लड़के टीका देकर चले जाते। मिशन के डॉक्टरों और नर्सों के मन में भी वे विश्वास उत्पन्न करते। और यद्यपि कालरा और टाइफाइड के इंजेक्शन देने का नियम था, वो प्रोटोकॉल की परवाह न करके काफ़ी एंटीबायोटिक और चोट की दवाइयाँ, बेबी फ़ूड, न्यूट्रिन गेट आदि रांची से ले आते। गाँव के बहुतेरे आगरिया उन्हें घेरे रहते। वो उन्हें टीले को ब्लास्ट की हुई कुंडी पर नहीं ले जाते। वो उनके लिए टैबू थी। लोहरी नदी की छाती में छिपी हुई कुंडी उनके पानी का स्रोत थी। उन्हें वहाँ ले जाते। स्नान करते करते वो उनसे सूर्य और ज्वालामुखी की लड़ाई की कहानी सुनते। एक आगरिया लड़का ज्वालामुखी उनका हीरो था। उसके कारण ही आगरिया गरीब थे और उसी के अभिशाप से पूर्ण चंद्रमा की रात के सिवा सूर्य अपनी पत्नी से मिलने नहीं आ सकते थे। लोहासुर, अगियासुर और कोयलासुर, इन तीनों असुरों का आशीर्वाद नहीं मिला, इसलिए आज आगरिया लोगों को कष्ट मिल रहा है। स्नान कर जब लौटे तो रात हो गई थी। रात में स्टोर के तंबू के सामने खाट डालकर लेट गए और सोचने लगे। रिलीफ दोनों हाथों से चोरी करते थे, इसलिए प्रेतों की चोरी करने की बात सबने उड़ा दी। लोहरी के इन आगरिया लोगों का भाग्य बदला जा सकता है या नहीं, ये बात भी सोची। ईमानदार और मेहरबान अफसर की ज़रूरत है। उस तरह के लोग इनकी खेती के काम को बदल सकते हैं। रांची पहुँचते ही नोट देना होगा। हर बरस रिलीफ देकर इतने लोगों को ज़िंदा रखना संभव नहीं। ये बात सोचते सोचते वो सो गए। निश्चिंत नींद। आगरिया युवक तंबू के चारों ओर सो रहे थे। उन लोगों ने उन्हें देवता कहा था। उससे लगता था कि उनकी बड़ी जीत हुई थी। सो अपने को छोड़कर वो किसी पर विश्वास नहीं करते थे। उनके मुँह से देवता सुनना बड़ी भारी जीत थी। युवक दस थे, लेकिन सोए नहीं, जाग कर कान लगाए रहे। इस बार कैंप बहुत बड़ा था, शोरगुल बहुत ज़्यादा था, क्या इसलिए? एक दिन उन्होंने मिले हुए पैरों की आवाज़ें सुनी। चौकन्ने जंगली जानवर कई जोड़े पाँव बढ़ा रहे थे। दबी दबी सी सीटी सी, जवाब में भी सीटी, मानो किसी ने तंबू की डोरी खोल दी हो। उसके बाद बहुत जल्दी और बहुत खामोश एक्टिविटी। युवक उठे और तंबू का पर्दा उठाया। गहरी रात में कृष्ण पक्ष का चंद्रमा था। चावलों का बोरा उतरा, माइलों का भी। कई छोटे छोटे हाथ थे। रिलीफ अफसर की नींद पल भर में टूटी। टॉर्च लेकर उठते ही उन्होंने देखा कि आगरिया युवक नहीं है। तेज पांव से तंबू के उस पार गए। युवक डोरी खींचकर खूंटे से बाँध रहे थे। क्यों? तंबू का पर्दा खुला क्यों था? विमूढ़ और आहत, विश्वासघात से आहत अफसर ने उनकी ओर देखा।
अनजान अपरिचित चेहरे थे। वे ही थे, किंतु उनके साथ उनके मन में व्याकुल प्रश्न का कोई भी संचार नहीं हुआ। क्रूर और विजयी हँसी हंसकर युवक पल भर में अंधेरे वन में गायब हो गए। भागकर अफसर ने तंबू का चक्कर लगाया और अंदर घुसे। दो बोरे नहीं थे। बाहर आए और भागे। छोटे छोटे पैरों की आवाज़ें। वन के बीच से जल्दी जल्दी बोरे चले जा रहे थे। प्रेत नहीं थे, आदमी थे। इतने छोटे छोटे कि बच्चे ही कहा जा सकता था। निश्चय ही बालक बालिकाएँ थीं। इधर रिलीफ देते थे, उधर आठ दस बरस के बच्चों से चोरी कराते थे। लोहरी के आगरिया चोरी, राहजनी और लूट खसोट नहीं जानते, कभी झूठ नहीं बोलते। उन्होंने तो उनका भला करना चाहा था, युवकों ने उन्हें देवता कहा था। क्या सब कुछ धोखा था? लगता है कि उन्हें कोई धोखे से सब कुछ लूटकर चला गया हो। रिलीफ अफसर परेशान हो उठे। वो अच्छे आदमी हैं, ईमानदार हैं और घूसखोर नहीं। आदिवासियों के लिए ममता है। इन तमाम कारणों से अपने चुनाव की मर्यादा उन्होंने रखी थी। जान देकर रिलीफ का काम किया। इन लोगों को रिलीफ से बरस में एक बार ज़िंदा न रहने वालों को पक्के तौर पर ज़िंदा रखने की बात सोची। उसके बदले में ये व्यवहार? छोटों को भेजकर रिलीफ चोरी करवाना? वे उनको पकड़ेंगे, चोरी का फैसला करेंगे। जिद में आकर वो दौड़ते रहे। वो लोग भी भागे। जंगल तंग होता गया। छितरी घास के जंगल थे, सूखे मैदान। यही वो मैदान है जहाँ सूरज और ज्वालामुखी ने युद्ध किया था। यहाँ पहुंचकर लड़कों ने माइलो और चावल के बोरे उतारे। अवश्य ही थक गए होंगे। रिलीफ अफसर पास गए बोरों के पास। बोरों को घेर कर वो खड़े थे। खड़े होने का ढंग सिकुड़े हुए जानवरों की तरह था। उनके ढंग से लगा कि वो चोट करेंगे, मानो उछल पड़ेंगे। एक टक मौन उन पर नज़र रखी। कृष्ण पक्ष की चांदनी में सब कुछ अस्पष्ट था। अचानक वो लोग उसके पास बढ़ आए। लड़के नहीं, औरतें भी हैं। अचानक कलेजे में डर समा गया। डर, भयानक डर। बढ़ते बढ़ते उन्होंने उन्हें घेर लिया। पर ये रुक क्यों गए? वो उन्हें देख रहे थे। वो थोड़ा और आगे आए और फिर रुक गए। रिलीफ अफसर ने गर्दन घुमाकर देखा। घेरा पूरा था। भागने की कोई राह नहीं। वो भागेंगे नहीं। और भागे क्यों? ये तो इंसान है। इंसान के बाल बच्चे। प्रेत नहीं है। प्रेत चावल और माइलो नहीं चुराते। ये एक अभिशप्त भूमि है। किसने कहा था? थोड़ी दारू आरू पीऊँगा। किसने कहा था? रिलीफ अफसर ने अपने चोट खाए आहत कलेजे को काबू में किया और आगे बढ़े। डर, भयानक डर, भयानक भय था। वो बहुत डरे थे। चुपचाप क्यों बढ़ रहे थे? बोल क्यों नहीं रहे थे? उनके बदन साफ़ दिखाई पड़ रहे थे। वो ये क्या देख रहे हैं? ना, ये क्यों? सिर पर बाल इतने बड़े बड़े क्यों हैं? बच्चे? बच्चे? अगर इनका लड़कपन है तो इनके सर पर सफ़ेद बाल क्यों हैं?
औरतों की, लड़कियों की छातियों में लटके हुए सूखे स्तन क्यों हैं? और वो आगे क्यों बढ़ रहे हैं जिनके बाल सफ़ेद हैं? पास मत आना, पास मत आना। उनका आर्द्र चित्कार मौन रहता है, उसे शब्द रूप मिलता है। और मत पास आओ। जिनके बाल पके हैं, वे पास आकर उन्हें क्या दिखा रहे हैं? विभत्स विभत्स दृश्य है। अपने पुरुषांग दिखा रहे हैं, सूखे, सिकुड़े, लटकते हुए। शिशु नहीं, ये तो एडल्ट, वयस्क हैं। रिलीफ अफसर के मुँह से आवाज़ नहीं निकल रही, लेकिन उपलब्धि के आघात से मस्तिष्क हिरोशिमा और नागासाकी बना जा रहा है। वृद्ध समझे कि वो समझ गए हैं। वो हँसते रहते हैं। खी खी खी, वो हँसी अमानवीय थी। हँसी बिखर गई बिखर गई हँसी। अफसर को घेर कर सब हंस रहे थे। हँसते हँसते उन्होंने शून्य में छलांग लगाई। कोई कोई सिकुड़ कर बैठा था। अफसर क्या करे? हम लड़के नहीं हैं, हम कुमा गाँव के आगरिया हैं। कुमा, मालूम है? ना ना ना, अफसर आँखें बंद करना चाहते हैं। हाथ नहीं उठ रहा। तेज चोट से दिमाग फट गया है। दिमाग हाथ को उठने का आदेश नहीं देता। पॉकेट में महावीर जी का प्रसाद किसने कहा था? हम अपने पूजा के टीले का मान रखने के लिए तुम्हें काटकर बनवासी हो गए। कोई हमें नहीं पकड़ सकता। तमाम पुलिस, सिपाही कोई नहीं। व्रत हंसा। सब हंसने लगे। खी खी खी, प्रेतों की हँसी बिखर गई। ना ना ना। आगरिया ज़िंदा रह गए? भाग भाग कर रहते बिना खाए सब मर गए? ना ना। घेरा छोटा हुआ। वो लोग और समीप आए। ना, पास मत आओ, पास मत आओ। क्यों ना आए? इतना चावल, इतना माइलो, दो बोरों के पीछे तू क्यों आया? जब आया है तो अच्छी तरह देख। हैं? दिखा दे तुम्हें। मर्द पुरुषांग दिखाने लगे और औरतें स्तन। बुढ़ा बहुत पास आया। अफसर के शरीर में पुरुषांग छू रहा था। सांप की सूखी कैंचुली सा, सूखा और गंदा। मरते मरते हम ये चौदह जने बचे हैं। खाने को मिलता नहीं। इसी से शरीर सूख कर छोटा हो गया है। हम मर्द बस मूतते हैं, रात का काम नहीं कर पाते। औरतों के पेट में बच्चा नहीं आता। इसी से हम रिलीफ चुराते हैं। खा खा कर फिर से बड़ा होना होगा कि नहीं, बता। आगरिया हमें मदद देते हैं। कुमा के बलोया से हमारा यही हाल है। कुमा का बलोया। ना ना, ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता। अगर ये सच है तो सब झूठ है। कोपरनिकस संसार की रचना, विज्ञान, ये शताब्दी, ये स्वाधीनता, ये प्लानों के बाद का प्लान, योजनाओं पर योजना, इसी से रिलीफ अफसर कहते रहे, ना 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 कहने से क्या ना हो जाएगा? तब ये कैसे हुआ? ये गड़बड़ देखकर नहीं समझता कि हम लड़के बच्चे नहीं हैं।
वे पैशाचिक आनंद से, प्रतिहिंसा की उल्लास से खीखी कर कर हंस रहे थे। उसके बाद वो उन्हें घेर कर दौड़ने लगे। हँसते हँसते बीच बीच में वो उनके शरीर पर रगड़कर पुरुषांग दिखाते, समझा देते कि वे पूर्ण वयस्क भारतीय हैं। आकाश में चाँद है, कैसा विवश चाँद का चेहरा है, कैसा निर्वीर्य उसका प्रकाश। सूर्य और ज्वालामुखी के युद्ध की आग में जले मैदान में कई बालक बालिकाओं के से पूर्ण वयस्कों का भयानक उल्लास, शत्रु का सिर बिलोया के फल से उतारने का उल्लास, प्रतिहिंसा, प्रतिशोध। किसके विरुद्ध? उनके नाचते शरीरों पर लंबी पड़ती हुई उनकी छायाएँ। छायाएँ बता रही हैं कि वे किसके विरुद्ध हैं। उनकी पाँच फुट नौ इंच की ऊंचाई के विरुद्ध। रिलीफ अफसर के दिमाग में तरकीबों की बातों के मोटर रेस करते चल रहे हैं। कहना चाह रहे हैं कि ये बदला किस लिए? मैं एक सामान्य भारतीय हूँ। रूसी, कनाडियन, अमेरिकनों की तरह हमारे शरीर की वृद्धि नहीं है, लंबाई चौड़ाई नहीं है। हम जीवन में वो खाना नहीं खाते जिसकी कैलोरियाँ मानव शरीर की वृद्धि के लिए आवश्यक हैं। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की राय में जिस खाने को न खाना अपराध है। कुछ बोल नहीं पाते। चाँद के नीचे खड़े उनके देखते देखते, उनकी हँसी सुनते सुनते, भारत के सामान्य मनुष्य की अपुष्ट देह और हास्योत्पादक दीर्घता से लगता है कि ये सभ्यता का जघन्यतम अपराध है। अपने को प्राणदंड का आसामी महसूस करते हुए और उनकी बौनी आकृति के खिलाफ रिलीफ अफसर ने खुद ही अपने को प्राणदंड दे दिया और चाँद की ओर गला उठाकर मुँह फाड़ दिया। वो नाच रहे थे, हंस रहे थे। पागल कुत्तों की तरह मैदान फाड़ने वाले आर्तनाद करते हुए। पागल हुए बिना उनकी मुक्ति नहीं है, लेकिन मस्तिष्क गले को आर्तनाद में फट पड़ने का आदेश क्यों नहीं दे रहा? सोचते सोचते उनकी आँखों से आँसू बहने लगे।